का फोर्थ चैप्टर good habits पढ़ेंगे। तो चलो हम इस लेसन को पढ़ते हैं और पता लगाते हैं कि हमें क्या-क्या आदतें अपनानी चाहिए और क्या-क्या आदतें छोड़नी चाहिए। तो चलो हम लेसन को शुरू करते हैं। तो बच्चों, पहले आप इस लेसन में जो शुरू में इमेज दी हुई है, इमेज देखो और आप कोशिश करो कि इसमें कौन-कौन सी अच्छी आदतों के बारे में बताया हुआ है। तो हम है जो चलो अब पोइम पढ़ते हैं। तो पोइम आपकी कुछ इस तरह है, early to bed early to rise. Early मतलब होता है जल्दी और राइज मतलब होता है उठना। तो कवि क्या कह रहा है कि तुम जल्दी से सोने जाओ और सुबह को जल्दी उठ जाओ। Makes a man healthy, wealthy and wise. Healthy होता है स्वस्थ, वेल्थी होता है धनी और वाइज मतलब बुद्धिमान। यह चीज़ एक व्यक्ति को स्वस्थ, धनवान और बुद्धिमान बनाती है। Brushing your teeth twice a day. Twice मतलब होता है दो बार। अपने दांतों को दिन में दो बार साफ करना। Keeps your gums healthy and germs at bay. At bay इसका मतलब होता है दूर रखना। गम्स मतलब होता है मसूड़े। तो अगर आप दिन में दो बार ब्रश करते हो तो उसका क्या बेनिफिट है कि हमारे जो गम्स हैं वो जम्स फ्री रहते हैं। जम्स मतलब रोगाणु, जिससे रोग होता है उनको रोगाणु बोलते हैं। अगर आप दिन में दो बार ब्रश करते हो तो आपके मसूड़े हैं वो स्वस्थ रहेंगे और जम्स से दूर रहेंगे। ए बाथ एवरी डे, प्रत्येक दिन नहाना चाहिए। Keep us fresh, clean and gay. जो हमें रोज़ाना नहाओगे तो जो रोज़ाना नहाने से हम खुश रहेंगे। गे मतलब खुश, क्लीन मतलब साफ और फ्रेश मतलब ताज़ा। तो रोज़ाना नहाने से हम ताज़ा, साफ और खुश महसूस करेंगे।
Comb your hair and wear clean dress. Comb होता है कंघी और वियर होता है पहनना। अपने तो नहाने के बाद अपने बालों को कंघी करो और साफ कपड़े पहनो। Trim your nails and they will not took a mess. Mess होता है गंदगी, नेल मतलब नाखून और ट्रिम मतलब काटना। हमें अपने नाखून समय पर काटने चाहिए और उन्हें गंदा नहीं रखना चाहिए। Before and after eating your food, खाना खाने के पहले और खाना खाने के बाद wash your hands and do not be rude. अपने हाथों को साफ करना चाहिए और अशिष्ट या आप कह सकते हो असभ्य नहीं बनना चाहिए। मतलब हमें एकदम सही आदतें बनानी चाहिए जिससे हम एक सभ्य इंसान बन सकें। You should study your lesson every day. आपको अपना लेसन या चैप्टर को रोज़ाना पढ़ना चाहिए। Pray to God, हमें भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए। And also go out to play, और हमें खेलने के लिए भी जाना चाहिए। तो बच्चों ये था आपका लेसन। इसमें कितनी हमें अच्छी आदतों के बारे में बताया गया है। तो आप इस लेसन को पढ़ना और मुझे बताना कि इसमें कौन-कौन सी आदतें हैं जो हमें करनी चाहिए। तो बच्चों अब आप इसको लेसन को पढ़ो। नेक्स्ट आपकी वीडियो बहुत जल्द आएगी।